हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग सब अच्छे होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम लोग Lnmu 2024 degree 2 mathematics honours का जो 2024 में एग्जाम होने वाला है, उसके जो उसके लिए हम पेपर 4 का जो क्वेश्चन बैंक का सीरीज स्टार्ट किए थे, उसमें जो है वो यानी 2022 का यानी कि क्वेश्चन पेपर सॉल्व कर रहे थे। उसमें फर्स्ट का जो है वो हम ए बी सॉल्व कर चुके थे। आज के इस वीडियो में हम सी नंबर यानी कि क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो देखिए, कहता है solve dy by d x equal to y tan x minus y square sec x. इसको जो है वो कहता है सॉल्व करने के लिए, ठीक है। तो चलिए इसको जो है वो हम सॉल्व कर देते हैं। तो चलिए आपको हम पहले बता दें कि ये जो प्रश्न यानी कि उठाया है, तो ये जो है वो यानी कि हमारा first order and first degree differential equation जो चैप्टर है, उसमें जो हमारा यानी कि लीनियर इक्वेशन जो टॉपिक है उसमें से ये हमारा नहीं उठाया है। ये हमारा नॉन लीनियर differential equation है, ठीक है। तो इसको हम जो है वो बर्नौली इक्वेशन यानी बर्नौली differential equation भी हम जो है वो कहते हैं। तो ये वही हमारा है, ठीक है। तो वो यानी बर्नौली इक्वेशन का जो यानी कि फॉर्म हमारा होता है, वो फॉर्म क्या होता है तो आपको हम बता दें, ये फॉर्म होता है बर्नौली इक्वेशन का जो यानी कि हमारा फॉर्म होता है डी वाई अपॉन ये d x plus p y equal to y power n और ये क्यों होता है, ये जो है वह इस फॉर्म में जो है वह रहता है। देखिए ये जो है वह हमारा differential equation जो है वह कुछ इसी फॉर्म में जो है वह दिया हुआ है। इसको जो है वो हम क्या करते हैं, तो इस फॉर्म में जब रहता है तो ये y के पावर n से जो है वह यानी कि हम जो है वह क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं, y के पावर n से डिवाइड करते हैं और बाद बाकी यहाँ पे जो आएगा तो यानी कि y के पावर n से जब हम डिवाइड कर देंगे तो y के पावर से n से जब हम डिवाइड कर देंगे तो ये वन बाई वाई के power n d y by d x plus ये p और जो है वो वन बटे वाई पावर एन माइनस वन हो जाएगा। तो उसको जो है वो हम क्या मान लेंगे, तो टी मान लेंगे, फिर डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये जो है वह लीनियर differential equation में जो है वह रिड्यूस हो जाएगा। फिर जाके इसको आसानी से हम सॉल्व कर यानी कि कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए इसको भी जो है वो हम वैसे ही सॉल्व करेंगे। तो सॉल्यूशन यहाँ पे जो है सॉल्यूशन दे दीजिए, सॉल्यूशन। चलिए इसको ब्लैक पेन से लिखते हैं तब और अच्छा से दिखेगा। तो यानी सॉल्यूशन यानी कि हम दे दिए हैं। तो चलिए इसको पहले हम इस साइड करते हैं। तो ये हमारा d y by d x, इसको इस साइड करेंगे तो minus y tan x minus y tan x और ये इसको यानी कि ये हमारा हो जाएगा minus y square sec x. ये इतना हो गया, इतना तक समझने में किन्हीं को कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा। अब देखिए हम डिवाइडिंग करते हैं वाई स्क्वायर से, क्या करते हैं, चलिए माइनस वाई से डिवाइड लगा दीजिए। तो यहाँ पे लिख दीजिएगा dividing by dividing by y square on both side, यानी कि हम बोथ साइड दोनों तरफ करते हैं We get. तब यानी कि y minus y square से डिवाइड करेंगे तो ये हमारा माइनस वन बटे ये y square d y by d x minus ये वाई बटे ये हमारा माइनस वाई स्क्वायर और ये हमारा tan x इक्वल टू ये हमारा माइनस वाई स्क्वायर बटे ये माइनस वाई स्क्वायर और ये sec x है तो sec x, ये इतना हो गया। अब देखिए यहाँ पे जो है वह कुछ टर्म जो है वह कैंसिल होगा, तो वह देखिए ये और ये, ये और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ये कैंसिल हो गया। जो जो कैंसिल हो गया तो उसको हम यानी कि जो जो यानी यहाँ पर बचा हुआ है ये one by y square d y upon d x और देखिए माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और ये वन बटे वाई टेन एक्स, वन बटे वाई टेन एक्स ये इतना बचा हुआ है। और ये देखिए ये जो है वो हमारा sec x ये इतना बचा। अब देखिए वन बाय वाई को हम टी पुट करते, आपको बताए थे ना, वाई पावर एन से डिवाइड कर देंगे, जो आएगा यानी कि वन बटे वाई है तो उसी प्रकार से जो इसमें यानी वन बटे वाई पावर एन माइनस वन उसको हम टी पुट करते, तो ठीक उसी प्रकार वन बटे वाई को हम टी पुट कर देंगे। तो यहाँ पे जो है हम पुट कर देते हैं, पुट ये वन बटे वाई को जो है वह टी पुट कर देते हैं। अब इनको डिफ्रेंशिएट कर देते हैं with respect to x, differentiation with respect to x, x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे तो इसका डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा माइनस वन बटे वाई स्क्वायर और ये d y by d x और टी का इंटीग्रेशन हो जाएगा डी टी बटे डी एक्स। अब देखिए ये minus one by y d y by d x equal to जो डी टी बटे डी एक्स है, तो अब देखिए यहाँ पे जो हुआ इसमें यानी कि हम यानी कि इसका वैल्यू हम यहाँ रखेंगे तो ये हमारा जो है वह इसका नाम जो है वो फर्स्ट भी रख सकते हैं, फर्स्ट दे दिए। अब जो है वह इसका वैल्यू हम यहाँ रखते हैं तो यहाँ पे लिख देंगे put these value, these put these value in equation first then, यानी कि हम जो है वह यानी इसका वैल्यू हम इसमें रखते हैं, तो इसका वैल्यू जब हम इसमें रखेंगे तो ये डी टी बट्टे जो है वह डी एक्स, डी टी बटे डी एक्स यानी कि डी टी बटे डी एक्स और ये जो है वह प्लस, देखिए वन बटे वाई को हम टी पुट किए हैं, ये टी और ये टेन एक्स हो जाएगा, तो ये हमारा टेन एक्स हो जाएगा इक्वल टू ये जो है वो हमारा क्या होगा तो sec x हो जाएगा, ये sec x हो गया। अब देखिए ये जो है वो हमारा जो है वह लीनियर Differential Equation बन गया है टी के फॉर्म में, ठीक है। तो यहाँ पे जो है वो हम लिख देंगे which is, यहाँ पे हम लिख देंगे which is, which is the linear, D का मतलब हुआ Differential Equation of the type, देखिए लीनियर Differential Equation में वो कौन सा टाइप का बना है, ये हमारा बना हुआ है d y by d x plus p y equal to q. अब देखिए यहाँ जो आप कंपेयर करके पी और क्यू का वैल्यू निकाल लीजिए। अब तो लीनियर Differential Equation को हम कैसे सॉल्व करते हैं ये तो आप क्लास ट्वेल्व में भी पढ़े थे। तो पहले सबसे पहले उसमें इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालते हैं, फिर जाके यानी उसको यानी कि सॉल्व यानी कि सॉल्व करते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो है वो हम इंटीग्रेटिंग फैक्टर यहाँ पे पहले कंपेयर करके लिख देंगे वेयर, वेयर यहाँ पे देखिए p इक्वल टू क्या है, तो p इक्वल टू जो है वो हमारा क्या है, तो यहाँ पे जो है वह tan x है, ये हमारा tan x and q equal to क्या है, तो sec x है, तो sec x ये इतना है। तो अब देखिए हम निकालते हैं integrating factor, integrating factor, integrating factor निकालेंगे तो एक पावर पी डी एक्स। तो अब देखिए ये एक पावर इंटीग्रेशन ऑफ ये हमारा tan x, tan x d x. अब देखिए एक पावर tan x का इंटीग्रेशन क्या होता है, लॉग मोड sec x होता है, लॉग sec x होता है, तो लॉग sec x हो गया। तो अब देखिए ये जो है वह एक पावर लॉग sec x, इसका वैल्यू जो है वह क्या हो जाता है, तो sec x हो जाएगा, ठीक है, इसका जो है वह sec x हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए ये भी हम कैसे करते हैं वो भी जो है वह यानी कि प्रोसेस होता है, यानी कि मान चलिए y के इक्वल कोई फंक्शन है, फिर लॉग लगाइए, लॉग यानी कि इसका वैल्यू यानी कि आप लोग डायरेक्ट याद रखिएगा, एक पावर लॉग लगा हुआ है तो जो लॉग के साथ है उसको लिख दीजिए, ठीक है। चलिए इंटीग्रेटिंग फैक्टर हमारा कितना आ गया, तो ये हमारा आ गया है sec x, तो sec x इसको जो है वह क्या करिए, तो ब्रैकेट में जो है वह लिख दीजिए, हम लिख दिए। चलिए ये हमारा इतना हो गया। तो अब जो है वो हम सॉल्यूशन लिखते हैं गिवन Differential Equation का। तो यहाँ पे हम लिख देंगे now, now solution of, solution of given Differential Equation, इसका सॉल्यूशन क्या हो जाएगा, तो t इंटू ये integrating factor equal to integration of q into में जो है वह ये गुने हो जाएगा, गुने इंटीग्रेटिंग फैक्टर और ये dx प्लस ये c। अब देखिए सभी का वैल्यू हम जो है वह रखते हैं इसमें, तो t इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या है हमारा sec x है, तो sec x, q equal to sec x, तो sec x गुने इंटीग्रेटिंग फैक्टर जो है वह sec x है, तो sec x, ये जो है वह हमारा dx है, तो dx प्लस c है, तो c। अब देखिए t, t इक्वल टू वो हम पुट किए थे यहाँ पे, देखिए t इक्वल टू वन बाय y, तो यहाँ पे हम रख देंगे, तो ये हमारा one by y sec x equal to, देखिए ये हमारा हो जाएगा sec square x d x plus c. हम जानते हैं सेक, सेक स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन tan x होता है, तो ये one by y sec x equal to ये हमारा हो जाएगा tan x plus c, tan x plus c हो गया। अब देखिए y को इस साइड मल्टीप्लाई में कर देंगे, तो मल्टीप्लाई में कर देंगे तो ये हमारा sec x इक्वल टू ये y tan x minus plus जो है वह सी वाई, ये y को इस साइड भेज देंगे तो देयरफॉर ये sec x माइनस ये y tan x equal to c y, यही जो है वो हमारा क्या है तो इसका सॉल्यूशन है। तो इसको ब्रैकेट में डाल दीजिए और यही जो है वह सॉल्यूशन है। तो यहाँ पे लिख दीजिएगा तो और अच्छा रहेगा, नहीं भी लिखिएगा तो कोई बात नहीं, लिख दीजिए अच्छा रहेगा। यहाँ पे लिख दीजिए which, which is the, which is the required, required solution, solution of given differential equation, ये जो है वो हमारा आंसर हो जाएगा। ये साढ़े सात नंबर में पूछा हुआ था, यही जो है वो आंसर हमारा हो जाएगा। तो आई होप कि आप लोग ये क्वेश्चन जो है बहुत ही अच्छा तरीका से समझ गए होंगे। तो चलिए अब हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन के साथ। अगर यह वीडियो आप लोग को अच्छा लगा होगा तो लाइक कमेंट एंड अपने दोस्तों के बीच शेयर कीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए अब हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। जय हिंद।